सच्चिन तंदुलकर को क्रिकेट का भगवान कहा जाता है हाला कि सच्चिन तंदुलकर ने क्रिकेट की दुनिया से सन्यास ले लिया है लेकिन सच्चिन तंदुलकर की पॉपुलेटी एतने अधिक है कि उनसे जुड़ी चोटी से चोटी बात भी newsletter की headline बन जाती है ऐसे में सच्चिन तेंदुलकर एक बार फिर इन दिनों सुर्खियों में आ गई है लेकिन इस बार सच्चिन तेंदुलकर अपनी वज़ा से नहीं बलकि अपनी बेटी की वज़ा से सुर्खियों में चल रही है जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि सच्चिन तंदुलकर भारत के सबसे रईस व्यक्ति मुकेश अंबानी से काफी जुड़े हुए है सच्चिन तंदुलकर और मुकेश अंबानी के परिवार के बीच काफी अच्छा संभन्ध है ऐसे में मुकेश अंबानी के घर कोई भी छोटी से छोटी पाटी होती है तो वहाँ पर सच्चिन तंदुलकर देखे जाते है लेकिन इन दिनों सोशल मीडिया से लेकर हर जगा ये अफ़वा चल रही है कि सच्चिन तंदुलकर की 22 वर्ष ये बेटी सारा तंदुलकर और मुकेश अंबानी के बेटे अनन्द अंबानी के बीच कुछ चल रहा है कुछ लोग ये भी कह रही है कि ये दोनों डेट कर रही है अगर हम उमर की बात करें तो उमर में अनन्त अंबानी सारा तेंदुलकर से केवल दो वर्ष बड़े हैं अगर इन दोनों के बीज कुछ भी ऐसा है या फिर आपको लगता है कि ये दोनों रिलेशन्शिप्ट में हैं तो इन दोनों की जोड़ी काफी मेल खा रही है और सचिन तेंदुलकर भी चाहेंगे कि उनकी बेटी किसी अच्छे परिवार में जाए वह परिवार मुकेश अंबानी से अच्छा किसी का नहीं हो सकता जो भारत के सबसे रईस व्यक्ति है अगर सारा तेंदुलकर और अनन्द अमबानी के बीच कोई भी रिलेशन्शिप है तो इन दोनों की शादी में कोई रुकावट नहीं आएगी तो आपको ये जानकारी हमारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में चरूर बताए और ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे क्रिकेट केसरी अगर आप ये वीडियो हमारी फेस्बुक पर देख रहे है तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करिए अगर आप ये वीडियो हमारी यूटुब पर देख रहे है तो हमारी यूटुब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले करन खुराना पंचाप केसरी दिली झाल झाल